Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So जैसे कि हम सभी को पता है कि टाइम टेबल जो है सेमेस्टर सिक्स का वो फाइनली हमारे पास अवेलेबल है एंड अभी हम सब ये सोच रहे हैं कि एग्जैक्टली ये सेम सिक्स जो अप्रैल फिफ्थ से होगा तो हमें किस तरीके से इसके लिए प्रिपरेशंस करना है, कैसे हमारी स्ट्रेटजीज होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ों के ऊपर हमको फोकस करना है, ध्यान से एक सारी चीज़ें बताऊंगा, तो लास्ट तक देखते रहे। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज इस तरीके के वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे और Last minute revision के पॉइंट्स के बेसिस पे काफ़ी सारे बच्चों को हेल्प हो रहा है। वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे कि कैसे आपकी अभी स्ट्रैटेजी जो है वो होनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़, अगर हम आज से लेके काउंट करें तो टोटल हमारे पास ऑन एन एवरेज दस से बारह दिन है, ठीक है, दस से बारह दिन हमारे पास है। अगर हमारे पास दस से बारह दिन है, उसमें अगर हम देखें तो हमको दो अकाउंट्स के सब्जेक्ट पढ़ने हैं, दो थियोरी के सब्जेक्ट पढ़ने हैं, एक हमारा फाइनेंशियल अकाउंटिंग, एक हमारा कॉस्टिंग, इधर हमको एक पढ़ना है इको एंड इधर हमको एक पढ़ना है एच आर एम। ऐसे आपके दो थियोरी है और दो आपके अप्लाइड कंपोनेंट्स है, वो हर कॉलेज में अलग-अलग हो सकते हैं। अ, किसी को ये पढ़ना है टैक्स, किसी को ये पढ़ना है कंप्यूटर, या फिर किसी और के लिए एक्सपोर्ट मार्केटिंग होगा, बाकी के सारे सब्जेक्ट्स होंगे। तो अभी आपको सिंपल लॉजिक से पढ़ना है कि आपको अभी स्मार्ट स्टडी करनी है, बिकॉज आप अगर ये दस बारह दिन में भी, अ, अगर पूरा सिलेबस कंप्लीट करने जाओगे या पूरी चीज़ें पढ़ने जाओगे तो क्या हो जाएगा कि बहुत लोड आ जाएगा। जिन्होंने पहले से पढ़ा है उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, पहले से पढ़ने वाला हमेशा प्रॉफिट में रहता है। लेकिन अगर आप टाइम पे पढ़ रहे हो तो टाइम पे पढ़ने के लिए ये सारी चीज़ें काफ़ी मायने रखती है। और अभी सिंपल लॉजिक याद रखना है आपको, अगर आप एक दिन भी वेस्ट करते हो, एक घंटा भी वेस्ट करते हो, दो, दो मिनट भी वेस्ट करते हो, तो आपके ये दस दिन में से या बारह दिन में से जो डेज है वो कम होने वाले हैं। तो ये ध्यान रखना है आपको सबसे पहली बात। तो अभी इतने सारे सब्जेक्ट्स को दस से बारह दिन में किस तरीके से एलोकेट करके पढ़े, तो सबसे पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ आपको मॉर्निंग में जल्दी उठ जाना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, वरना अभी भी आप अगर वही आपका शेड्यूल फॉलो करोगे कि मॉर्निंग में आप लेट उठोगे, रात को भी आप लेट सोओगे, तो that will create a problem. तो मॉर्निंग में आपको जल्दी उठना है। मॉर्निंग में सबसे पहले आपको थियोरी पढ़ना है, मॉर्निंग में आपको थियोरी कंप्लीट करना है। थियोरी पढ़ने के बाद आपको आफ्टरनून में अकाउंट्स करना है, बिकॉज हमको नॉर्मली थियोरी पढ़ते वक्त नींद आती है। फिर शाम को हमको फिर से थियोरी पढ़ना है।
फिर आपको रात को क्या करना है, अकाउंट्स करना है। तो हमने अगर देखा तो एक दिन में हमने चार बार डिवाइड कर लिया है। दो बार हम थियोरी पढ़ेंगे और दो बार हम अकाउंट्स करेंगे। और अभी जो घूमने का टाइम है, जो बाहर घूमने जाते हो, मोबाइल पे टाइम पास करते हो, बाकी सारी चीज़ें जो आप करते हो जिसका कुछ प्रोडक्टिव काम नहीं है, वो सारी चीज़ें आप दस बारह दिन के लिए बंद कर देना, तो ही आपको सेमेस्टर सिक्स में काफ़ी अच्छे मार्क्स मिल पाएंगे, वरना फिर से वही सिचुएशन आ जाएगी और केटी लग जाएगी। तो आपको क्या करना है, दो थियोरी और दो अकाउंट्स, मतलब थियोरी दो बार पढ़ना है और अकाउंट्स भी आपको दो बार पढ़ना है। मॉर्निंग में थियोरी पढ़ना है, फिर उसके बाद एक आध घंटे का आप ब्रेक ले सकते हो, ब्रेकफास्ट वगैरह कर लेना, और उसके बाद आप फिर अकाउंट्स करने बैठ जाना, दो तीन घंटा अकाउंट्स करना, फिर एक आध घंटे का ब्रेक ले लेना, फिर आप अपना लंच वगैरह जो है वो टाइम से कर लेना। उसके बाद आप फिर से शाम को थियोरी करोगे, फिर से आप थोड़ा सा एक आध घंटे का ब्रेक ले लेना, थोड़ा बहुत <clears throat> आप टीवी भी देख सकते हो, मोबाइल वगैरह थोड़ा बहुत यूज़ कर लो, या एक आध राउंड आप बाहर जाके मार के आ सकते हैं, और फिर उसके बाद आप अकाउंट्स पढ़ने लग जाना। ये शेड्यूल आपको हर दिन फॉलो करना है अगले दस बारह दिन के लिए। इसमें आप एडिशंस कर सकते हो, लेकिन इसमें से आप कोई भी चीज़ को स्किप मत करना, तो ही आपका सारा चीज़ पढ़ के भी हो जाएगा और रिवाइज भी हो जाएगा। अब हम आज डिस्कस करेंगे अबाउट फाइनेंशियल अकाउंटिंग, फिर अगले वीडियोस में मैं आपको कॉस्टिंग और बाकी के चीज़ों के बारे में भी बताता हूँ। देखो अभी फाइनेंशियल अकाउंटिंग जो हमारा सेम सिक्स है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग sem 6 किस तरीके से पढ़ना है, कौन से चैप्टर पे फोकस करना है, ध्यान से सुन लेना। अभी देखो हमारा सबसे पहला जो टॉपिक है जिसका नाम है फॉरेन करेंसी, ठीक है, foreign exchange, foreign currency, F E F, जो नाम आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं, F E F. This chapter is very very easy, ये चैप्टर काफ़ी ईजी है। और इस चैप्टर में लेवल की अगर बात करें तो एक लेवल है इंपोर्ट का, एक लेवल है एक्सपोर्ट का। यूजुअली यूनिवर्सिटी इंपोर्ट के लेवल्स पे फोकस करता है, तो आपको करना तो दोनों है। और इसके साथ आपको लेजर बनाना है, एक तो पार्टी का लेजर होता है एंड दूसरा लेजर हमारा एफ ई एफ का होता है। तो ये चैप्टर आपके पेपर में बीस मार्क्स का आ सकता है, तो ये चैप्टर को ध्यान से पढ़े, बिकॉज जर्नल एंट्री के साथ लेजर भी पूछ लेंगे तो बीस मार्क्स का ये आएगा ही आएगा। और अगर जर्नल एंट्री सिर्फ पूछ पूछ लिया तो फिर छोटा सा क्वेश्चंस बना के दस मार्क्स भी पूछ सकते हैं। लेकिन ये चैप्टर आपको पहले पढ़ना है फॉरेन करेंसी। अगर आपको ये चैप्टर बिल्कुल भी नहीं आता है, अगर ये चैप्टर में आपको डिफ़िकल्टी लगती है, बहुत सारे लोगों को वैल्यूएशंस कैसे करने का, वैल्यूएशंस के बाद क्लोजिंग कैसे करना है, वैल्यूएशंस के बाद की एंट्रीज में रेट कैसे चेंज होता है, ये सारी चीज़ों में प्रॉब्लम्स है, तो don't worry about it, playlist में जाइए, प्लेलिस्ट में फॉरेन करेंसी के सारे वीडियोस लाइन से आपको मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप ढूंढे, फाइनेंशियल अकाउंटिंग की प्लेलिस्ट है और सारे वीडियोस देखिए, बिकॉज ये सारे वीडियोस आपके लिए ही बनाया है। अभी आपके पास वो रास्ता नहीं है कि मेरे को कुछ नहीं आता है, मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, मैं कहीं क्लास नहीं जाता हूँ, मैंने ट्यूशन नहीं लगाया है, लेकिन आपके पास ये सारे रास्ते हैं, लेकिन आप पढ़ना चाहते हैं तो ही आप पढ़ पाएंगे। तो ये आज अगर जिसको फॉरेन करेंसी नहीं आता है, आज टारगेट रखो, सारे के सारे वीडियोस देख लूँगा और सारे के सारे वीडियोस से मैं नोट्स बनाऊंगा और दो तीन क्वेश्चंस खुद प्रैक्टिस कर लेना, आपका फॉरेन करेंसी हो गया। वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में बनेंगे, बिकॉज कंसेप्ट तो वही है, नंबर चेंज होके आता है। सेकेंड जो चैप्टर जिसके ऊपर आपको पहले फोकस करना है, and that chapter is called as amalgamation. तो अमालगमेशन चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अमालगमेशन चैप्टर में आपको सबसे पहले तो परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट करना है, उसके बाद आपको जर्नल एंट्रीज करना है न्यू कंपनी में, उसके बाद आपको बैलेंस शीट बनाना है। ये एक पॉइंट आपको पेपर में पूछते हैं, या फिर दूसरा भी पॉइंट आता है परचेस कंसिडरेशन बनाने का और बाद में बोलते हैं लेजर बनाओ। वो लेजर वाला जो है वो ओल्ड बुक्स में है, this is in the old books and this one is the new books. तो ये न्यू बुक्स में एंट्रीज आएगी और ये ओल्ड बुक्स में एंट्रीज आएगी। तो ये दोनों तरीके के क्वेश्चंस आपको करने हैं। ये चैप्टर भी आपका जो है वो 20 मार्क्स में आ सकता है। देखो मैं एक टेंटेटिव कैलकुलेट कर रहा हूँ, चैप्टर्स तो हमको सब पढ़ने हैं, लेकिन सीक्वेंस में पढ़ना है। ये अगर इस तरीके से पढ़ के जाओगे तो क्या आपका धीरे धीरे सिलेबस भी कवर होते रहेगा सारा। और ये अमालगमेशन में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स है कि परचेस कंसिडरेशन कैसे ढूंढे, फिर क्या करे, तो इसके ऊपर आपको Last minute revision के वीडियोस मिलने ही वाले हैं। मैंने एक परचेस कंसिडरेशन के ऊपर भी वीडियो डाला है, how to calculate purchase consideration, वो आप देखिए, वहाँ से आपको परचेस कंसिडरेशन कैसे कैलकुलेट होता है वो सारी चीज़ें आपको पता चलेगी। तो फर्स्ट टॉपिक आपको पढ़ना है फॉरेन करेंसी, दूसरा टॉपिक आपको पढ़ना है अमालगमेशन। अब तीसरा टॉपिक देखो, अभी तो बहुत सारे टॉपिक्स है जो कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं कि जो नए आए हैं, मतलब पहले नहीं थे, दो तीन साल पहले से ये टॉपिक को इंट्रोड्यूस किया है। इसके बाद आपको एक इजी टॉपिक पढ़ना है and that easy topic is underwriting. तो underwriting of shares and debentures, ये टॉपिक आपको पढ़ना है। Underwriting of shares and debentures में बहुत सारी लेवल्स है, फर्म अंडरराइटिंग की लेवल है, वो क्रेडिट एडजस्टेड की लेवल है। फिर उसमें अगर हम बात करें तो अंडरराइटर का एक स्टेटमेंट आपको बनाना पड़ता है, अंडरराइटर का एक स्टेटमेंट है और अंडरराइटर के स्टेटमेंट के साथ आपको जर्नल एंट्रीज भी पूछती है जाती है, लेकिन वो जर्नल एंट्रीज वाले क्वेश्चंस बहुत कम आपको बुक में मिलेंगे, तो जर्नल एंट्रीज भी पूछा जाता है। तो ये जो चैप्टर है ये 10 से लेके 20 मार्क्स तक आ सकता है, तो 10 मार्क्स का भी हो सकता है या 20 मार्क्स का भी ये चैप्टर जो है वो आ सकता है। देखो पढ़ना तो आपको सब कुछ है, वो 10 मार्क्स का है कि 20 मार्क्स का है, मैं आपको ऐसे तो बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि ये चैप्टर आप ऑप्शन में डालिए, लेकिन ये जो मैं सीक्वेंस बता रहा हूँ आपको, फर्स्ट टॉपिक आपको फॉरेन करेंसी अच्छे से पढ़ लेना है, अमालगमेशन आपको अच्छे से पढ़ लेना है, बिकॉज टॉपिक तो हम सारे ही कवर करना करने वाले हैं, टॉपिक तो हमको सारे ही पढ़ के जाने हैं, लेकिन ओवरऑल इस तरीके से मार्किंग आ सकती है, बिकॉज ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस में बीस बीस मार्क्स के क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछेंगे तो सारे चैप्टर्स कवर नहीं हो पाएंगे। तो क्या करेंगे, दस दस मार्क्स के क्वेश्चंस में भी दो दो क्वेश्चन डाल के सब कुछ कवर कर लेंगे। ये आपको पढ़ना है। Underwriting of shares and debentures काफ़ी ईजी है, gross liability, mark applications, unmark applications, कभी कभी फर्म अंडर राइटिंग दिया जाता है, फिर benefit given, benefit not given, ऐसे वाले पॉइंट्स उसमें है, वो आप ध्यान रखिए। और उसके बेसिस पे कुछ जर्नल एंट्रीज है वो भी आप पढ़ के जाइए, बिकॉज यहाँ से भी चीज़ें हो सकती है। अंडर राइटिंग के भी काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, सब कुछ अवेलेबल है, कोई प्रॉब्लम आपको होने नहीं वाला है अभी। और लास्ट मिनट के रिवीजन वीडियोस भी आपको मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ, तो ये दस बारह दिन आपको बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। लेकिन आप खुद की पढ़ाई करें, उसके साथ चैनल के साथ जुड़े रहे। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, बिकॉज फ़ायदा आपको ही है, आपको नोटिफिकेशंस आ जाएगा। और Last minute revision का ऐप भी डाउनलोड करना ना भूले, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ से जाके फॉलो कर ले। चलो अभी अगला चैप्टर के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, that is called as liquidation. तो ये जो टॉपिक है लिक्विडेशन, लिक्विडेशन में एक्चुअली क्या है, लिक्विडेशन में एक्चुअली आपको लिक्विडेटर्स का फाइनल स्टेटमेंट बनाना पड़ता है। तो लिक्विडेटर्स का फाइनल स्टेटमेंट ये आपको याद रखना है। और इस चैप्टर से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स थियोरी के लिए पढ़ के रखना, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है फॉर योर थियोरी। तो लिक्विडेटर का फाइनल स्टेटमेंट आता है, ये मुझे लगता है कि ये दस मार्क्स का चैप्टर पूछना चाहिए as per my opinion, but ऐसा नहीं कि दस मार्क्स दस मार्क्स मुझे लगता है कि वो तो एग्जामिनर जो यूनिवर्सिटी पेपर सेटर है उनको भी दस मार्क्स ही लगेगा। हो सकता है कि वो ये बीस मार्क्स का भी डाल दे, लेकिन काफ़ी इजी चैप्टर है लिक्विडेशन का, इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स है नहीं। लिक्विडेटर का स्टेटमेंट बनाते हैं, असेट रियलाइज जो भी होते हैं वो हम सब डेबिट साइड लिखते हैं और क्रेडिट साइड में हम सेटलमेंट करते हैं, पेमेंट करते हैं, लिक्विडेटर्स को पेमेंट करते हैं, क्रेडिटर्स को करते हैं, फिर डिबेंचर होल्डर्स को करते हैं, फिर प्रेफरेंस को करते हैं और लास्ट में हम इक्विटी को करते हैं। That is also a point liquidation. तो ये था हमारा पॉइंट नंबर फोर। फिर हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है जिसको काफ़ी सिंपल टॉपिक माना जाता है, that is called limited liability partnership LLP. अब एलएलपी में आपको फाइनल अकाउंट्स आएगा। एलएलपी में आपको क्या होगा, फाइनल अकाउंट्स आएगा। कंप्लीट फाइनल अकाउंट्स अगर आता है तो बीस मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। तो ये पांच टॉपिक है। लास्ट का जो टॉपिक है एलएलपी, उसमें फाइनल अकाउंट्स है, उसमें फॉर्मेट याद रखना पड़ेगा आपको। फॉर्मेट की अगर बात करें तो जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट है वो थोड़ा थोड़ा फॉर्मेट आपके सेमेस्टर फाइव में जो फाइनल अकाउंट्स था उसके साथ रिलेटेड है। एंड सिमिलरली हमको बैलेंस शीट का भी स्टेटमेंट बनाना है, इसमें कंट्रीब्यूशन वगैरह कैलकुलेट करना पड़ता है, कंट्रीब्यूशन रिसीव्ड है, ऐसे सारी चीज़ें हमको इस चैप्टर में जो है वो कैलकुलेट करनी पड़ती है। देखो पांच टॉपिक्स है, पांच टॉपिक्स अगर हम बोले तो पांच टॉपिक्स को अगर आप दो से तीन दिन में टॉपिक्स को ख़त्म करना है आपको।
पांच टॉपिक्स है, एक दिन में दो टॉपिक खत्म कर दीजिए, एक दिन में दो दो टॉपिक्स भी पढ़ने जाएंगे तो आपके इजीली तीन चार दिन में सब हो जाएगा। पांच टॉपिक्स अगर एक दिन में एक टॉपिक पकड़ेगा तो पांच दिन में पांच टॉपिक होगा, लेकिन हमारे पास उतना टाइम है नहीं अभी कि हम लोग एक एक दिन का एक टॉपिक पढ़े। तो एक दिन में दो दो टॉपिक्स निपटाइए। क्या करें, एक बड़ा टॉपिक लेना, एक छोटा टॉपिक लेना, और उसके बेसिस पे दोनों टॉपिक अगर आप पढ़ते जाओगे तो that becomes very easy for you to score good marks in financial accounting. और मैं बहुत सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करूंगा, किस तरीके से पेपर में क्वेश्चंस आते हैं, किस तरीके से पेपर के क्वेश्चंस को हमको सॉल्व करना है, वो सारी चीज़ें आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। तो डोंट गेट टेंस, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत आपको नहीं है। सिर्फ प्रॉब्लम थियोरी सब्जेक्ट्स का होता है, इसलिए मैंने आपको एक ओवरऑल टाइम टेबल बताया कि इस तरीके से आप अगर पढ़ोगे तो आपके थियोरी भी कवर हो जाएगा, आपका अकाउंट्स भी कवर हो जाएगा। आई होप कि this overall video was helpful for you. इससे आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग का एक पर्सपेक्टिव पता चला होगा कि किस तरीके से हमको फाइनेंशियल अकाउंटिंग में फोकस करना है और कैसे कैसे हमको टॉपिक्स के बारे में पढ़ते जाना है। और जिन लोगों को कुछ नहीं आता है, Last minute revision के ऐप में बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल है, वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ऐसा ही एक वीडियो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में दूंगा and that will be on the subject of costing. हमको कॉस्टिंग में कौन से टॉपिक्स के ऊपर फोकस करना है, कैसे टॉपिक्स होते हैं, उसमें कैसे टाइप के क्वेश्चंस पेपर में आते हैं, आ सकते हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक का बटन दबाइए। उसका बेनिफिट यही है कि यूट्यूब एल्गोरिदम को लगेगा कि वीडियो के कंटेंट में कुछ अच्छा दम है और वो यूट्यूब उसको प्रमोट करेगा और काफ़ी बच्चों को इसका फ़ायदा होगा एग्जाम के टाइम पे, या अपने ग्रुप्स में इसको शेयर करें ताकि लोगों को पता चले एग्जैक्टली कि किस तरीके से आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग में काम करना है। Thank you very much from this session. Next session में मिलते हैं। Bye bye, take care.